चलिए next question जिसमें तीन पार्टनर है मेरे notes में है question number 38 और और जो पिछले वाले का न मैंने answer जो दिया हुआ भी मैंने चेक किया कुछ थोड़ा mistake है debit q 4000 तो ठीक है और debit r जो है वो 7000 नहीं होगा 1000 तो देखो typing mistake है जल्दवाजी मैं कर रहा है मैंने यह तो बाकी मैं questions करूँगा सारे question कर दूँगा तो आपके doubt clear हो जाएंगे ठीक है बाकी आप book में check करोगे तो सही answer मिल जाएगा आपको question number 38 है next Mohan Vijay and Anil तो एक का नाम Mohan है मैं M से denote करना हूँ एक का नाम Mohan के बाद क्या है विजय वी से और एक का नाम अनिल ए से ठीक है कहता है Mohan Vijay and Anil our partner the balance of capital 30,000 25,000 and 20,000 तो मैं तीन पार्टनर लिख लेता हूँ मोहन विजय और Anil capital है इनका being capital 30, 25 और इसका क्या है हमारा बताइए 24 है ना 24 had already credit in the partners और इन्होंने partners से बाट लिया विच देशियर प्रॉफिट एक मिन एक मिन एक मिन एक मिन एक मिन थर्टी 25 और यह 20 है रिस्पेक्टली इन अराइविंग दीज फिगर दा प्रॉफिट इयर एडिट 31 मार्च 2016 रुपीज 24 थाउजन हैड अल्रेडी बिन प्रॉफिट पार्टनर्स पार्टनर्स ने अपने कैपटल में क्या कर रख़्ाए इसे कैपटल कर रख्था है 24,000 या इन तीनों ने बिलके ना एक profit कमाया था और वो profit जो कमाया था क्या कमाया था 24,000 रुबए और वो इन्होंने बांट रखा है 24,000 credit in the proportionate share profit जो भी share profit है दे नहीं रखा तो 1 is to 1 is to 1 माने है the drawing दे रखा है 5000 मोहन का और विजय का और आपका अनिल का during the year दे रखा है तीनों का drawing भी दे रखा है 5000, 4000 और 3000 subsequently following omission were notice और कुछ notice किया गया decided bring the into account बोला गया कि omission का मतलब क्या होता है omitted का मतलब कि हम ये काम करना भूल गया क्या-क्या interest on capital देना भूल गया interest on drawing देना भूल गया make necessary adjustment through the working clearly तो बच्चे अब यहाँ पर देखो समस्या ये है हम practical बाते करेंगे यहाँ पर समस्या क्या है जो हमारा यहाँ पर capital है कहता है विजय अनिल पार्टनर their balance of their capital being balance दे रहा है अब यहाँ date तो दिया नहीं के closing आया opening नहीं दिया लेकिन कहता है कि यह already credit कर चुके है proportionately किसमें 24,000 रुपए कहता है they had already credit पहले से कर चुके है the drawing were 5,000, 4,000 और 3,000 रुपए तो इसका मतलब obvious है कि यह हमारा जो मानेंगे हम हम इसको closing capital मानेंगे अगें तो interest on capital देना है तो हमें opening करना पड़ेगा तो हम सबसे पहले इसमें add क्या कर दे बता हूं add drawing कर दे अब आपके इसाब से drawing क्या क्या है 5000 और मुझे एक बार बार कुछ दिखना पड़ रहा है तो चलिए पाँच चार और तीन पाँच चार तीन नव प्रॉफिट PSR दे रखा है क्या कई बार प्रॉफिट बोलता है इसके capital पे स्टूड है लेकिन ऐसा नहीं है तो 24,000 रुपे है तो 8,000 रुपे माइनस कर देंगे प्रॉफिट है न आठ हजार इसमें से माइनस आठ हजार इसमें से माइनस आठ हजार इसमें से माइनस चलो फटा-फट calculation बताओ क्या क्या आएगा 30, 35, 35 में से 8 है तो 27 है न और 25, 39 में से 8 है तो 21 और 23, 23 में से 8 है तो बताओ 15 सही है न कैलकूलेशन एक वर चेक कर लो तो हमें इंटरेस्स पता चलिए ओपनिंग कैपिटल हर किसी को पता है न ड्रॉइंग एड और प्रॉफिट ओपनिंग कैपिटल हमें पता चलते ही हम क्या करेंगे सबसे पहले काम सारी हमेंने कैलकूलेशन तो कर लिए प्रॉफिट हम अल्रेड़ी इसके अकाउंट में दे चुके जो कि वापसी लेगा तो प्रॉफिट रिटन बैक कितने 24,000 और पार्टनर्स के कैपिटल को डेबिट कितने से कर देंगे 8,000 ठीक है ना 8,000 यह गलत प्रॉफिट था इसलिए अब इसके बाद कहते हैं इंट्रस अन कैपिटल जो है कुश्चन में ध्यान से देखो तो 10 परसेंट है तो क्रेडिट कर एक तो पहले 2700 और 2100 और 1500 क्लियर अब इस कुश्चन में देखो एक नए इंट्रस अन ड्रॉइंग और इन तीनों का कैपिटल पर भी फर्म पर भी खर्चा हो जाएगा यह 2700, 2100 और 1500, 3600 रुपर फर्म के लिए डेबिट ठीक है अब दिक्कत यह है कि इंट्रस अन ड्रॉइंग फर्म के यह उस पर ब्यास तो फर्म के लिए इंकम होता है तो इंट्रस अन ड्रॉइंग कहा जाएगा फर्म के लिए क्रेडिट में जाएगा लेकिन पार्टनर के लिए क्या होता है हमारा डेबिट होता है पींडल अप्रॉपेशन में देखा था ना आपने के इंट्रस अन ड्रॉ भी बाइनस होता है capital में से और interest on drawing भी तो हाला कि यहां पर interest on drawing तो calculate करके दे रखा है उन्होंने जो कि देखा जाए तो interest on drawing कितना है यहां पर अधाई सो दो सो और डेड़ सो तो debit कर देते हैं धाई सो दो सो और डेड़ सो ठीक है ना 250 200 250 200 and 150 600 रुपेश एक बार फिर से चेक कर लिजे अधाई सो दो सो डेड़ सो चार सो दो छे सो पार्टनर्स का क्या होगा 600 क्रेडिट हो गया बस complete छे नंबर का इतना सा कुछन आता है लेकिन फिर भी कई बच्चे मिस्टेक कर देते हैं अब टूटलिंग करते हैं देखिए यहां पर 24600 आ रहा है और यहां पर भी 24600 आ रहा है माइनस 3600 कर दे क्या हां सर 3600 कर दो तो 18300 आ गया जो कि प्रॉफिट मिल जाना चाहिए है ना बोलो और यह प्रॉफिट कैसे एकवल तो 1600 आएगा क्रेडिट इसके में भी 600 इसके में भी 1600 और इसमें भी 1600 और ना अब डिप्रेंशेट करते हैं टोटल देखने कि धर का टोटल ज्यादा इसका टोटल ज्यादा एक सट्सो प्लस सत्ता इससो 8800 है कि नहीं और यहां पर 8250 तो 8800 तो यहां क्रेडिट होगा इसका और क्रेडिट कितने से होगा 8800 माइनस में 8000 माइनस में 250 550 से यह क्रेडिट होगा इसका चेक करते हैं 82 और 82 देखो दोनों यह बराबर हो गया मज़े की बात तो इसमें कुछ करना ही नहीं है क्योंकि भाई इसको पहले भी है 8150 और इसका है हमारा 8150 लिखेंगे और कितना ज़्यादा है यहां डेबिट डेबिट 550 8150 माइनस 1500 माइनस 6600 550 ठीक है तो हमारा यहां फिर से पार्टनर्स कैपिटल कुछ नहीं बता रहा तो एंट्री क्या करेंगे हम ए का डेबिट करेंगे तो ए इस कैपिटल डेबिट और टू एमस कैपिटल है ना एमस कैपिटल अमाउंट देखिए 550 और 550 बिंग में क्या लिखोगे पास्ट अट्जिस्टिट एंट्री पास तो यह हमने कुशन नंबर 38 बाकि आप अमाउंट से भी मैच कर सकते हो अपने बुक के अंदर ठीक है नोट करते जाना है इसको इसको भी नोट करिए फिर एक और कुश्चन हम लेंगे कर लिया नो कर लिया नो